हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके सामने दो क्वेश्चन है, इसको यहाँ पे सॉल्व करना है कि x plus one upon x equal to five upon two आपका दिया है। आपको ज्ञात करना है x cube plus one upon x equal to question mark. और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि x plus one upon x equal to five यदि हो, x cube plus one upon x cube का मान ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चन को किस तरीक़ा से लगाया जाता है, आप इस वीडियो में बने रहें तो आपको ये क्वेश्चन लगाने का तरीका पता हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीक़ा से क्वेश्चन लगाने से पहले आपको कुछ बातें और कुछ फार्मूले पता होना चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपका फार्मूला होता है कि ए प्लस बी का होल क्यूब, ठीक है फ्रेंड्स, ए प्लस बी का होल क्यूब का जो फार्मूला होता है आपका ए क्यू होता है। क्या होता है friends, A cube plus B cube plus three A B और अगले कोष्ट में ए प्लस बी होता है। इतना फार्मूला होता है फ्रेंड्स। ये यदि आपको याद है तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। देखिए क्या होता है, ए प्लस बी का होल क्यूब का फार्मूला आपका होता है कि ए क्यूब, ठीक है, plus B cube plus three A B कोष्ट में ए प्लस बी। ये आपके सामने क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको मान लेते हैं ए, देखिए क्या मानते हैं, इस पूरे पोर्शन को इसको मानते हैं कैपिटल ए, ठीक है, और इस पूरे पोर्शन को मानते हैं कैपिटल बी, यानी कि ये जो आपका है यक्स, इसको मान लीजिए एक, देखिए यहाँ पे लिख लीजिए माना, देखिए ए की जगह कितना है यक्स और बी की जगह कितना है वन अपॉन एक्स, ठीक। देखिए आपको दिया है कि x plus one upon x का होल क्यूब दिया, क्या दिया है friends, x plus one upon x का होल क्यूब, ठीक। अब देखिए ए क्यूब, यानी ए क्यूब का मतलब देखिए यहाँ पे ए प्लस बी को होल क्यूब के A cube plus B cube plus three A B कोष्टक में ए प्लस बी, यहाँ ए की जगह पे ये है यानी कि यक्स का क्यूब होगा प्लस बी, बी की जगह पे वन अपान एक्स है तो वन अपान एक्स का होल क्यूब होगा प्लस थ्री ए बी, यानी कि तीन, ए की जगह पे है यक्स तो एक्स लीजिए और बी के जगह पे वन अपान एक्स है तो वन अपान एक्स लीजिए, ठीक है। और अगले कोष्टक में है ए प्लस बी, देखिए ए प्लस बी फार्मूला है तो ए की जगह पे एक्स है तो एक्स लीजिए और बी की जगह पे वन अपान एक्स है तो वन अपान एक्स लीजिए, ठीक है। इतना लिख लिया। इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए अब यहाँ पे आपका x plus one upon x का होल क्यूब का कितना मान दिया है, देखिए यहाँ पे दिखा देते हैं। X plus one upon x जहाँ लिखा है वन फाइव अपान टू दिया है, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे फाइव अपान टू लिखेंगे, यानी कि यहाँ पे लिखिए फाइव अपान टू का होल क्यूब। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि x plus one upon x जहाँ लिखा है वहाँ पे फाइव अपान टू लिखना है, तो यहाँ पे हम फाइव अपान टू लिख दिए, यहाँ पे तीन घात है तो तीन घात लिखिए इक्वल टू, देखिए ये एक्स का क्यू है प्लस वन अपान यहाँ पे एक्स का क्यू हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स ये एक्स से एक्स कट जाएगा तो यहाँ बचेगा आपका तीन, और कोष्ट में दिया है x plus one upon x, तो अभी पता है x plus one upon x का मान कितना दिया है, फाइव अपान टू दिया, फाइव अपान टू लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे फाइव अपान टू का होल क्यू है तो यहाँ पे होल क्यू कीजिए। देखिए पाँच अपान टू यानी कि फाइव अपान टू को होल क्यू करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, तो देखिए कितना हो जाएगा पचास पच्चीस, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, यानी एक सौ पच्चीस होगा यहाँ पे, और अपान या दो का क्यू करेंगे दो दूना के चार दूना आठ होगा, ठीक। देखिए x cube plus one upon x cube plus, देखिए यहाँ पे एक गुणा के चिन्ह है, तीन पाँच पंद्रह और अपान टू, इसको क्या कीजिए कि आप पक्षांतर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप इसको पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए एक सौ पच्चीस है अपान आठ है, यहाँ से पक्षांतर कर-, करेंगे तो यहाँ प्लस दिया है तो इस साइड आके माइनस पंद्रह अपान दो होगा, और इक्वल टू कितना होगा ये x cube plus one upon x cube, इतना ही का मान ज्ञात करना है कि x cube plus one upon x cube का मान कितना होगा। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पे आठ है यहाँ पे दो है, इसका एलसीएम निकालिए अर्थात लघुत्तम समापवर्तक। आठ और दो का देखिए यहाँ पे लघुत्तम समापवर्तक आपको निकाल के दिखाते हैं। आठ और दो का लघुत्तम समापवर्तक कितना होगा, देखिए दो चौको आठ, दो एक दो, दो दूना के चार, दो एक दो, दो एक दो, तो देखिए दो दूना के चार दूना के आठ, लघुत्तम समापवर्तक कितना आ गया आपका आठ आ गया, ठीक। यहाँ पे आठ लिख लीजिए। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि आठ का आठ में भाग देंगे एक आएगा, एक गुणा एक सौ पच्चीस में करेंगे तो एक सौ पच्चीस ही होगा, ठीक है। अब अगला क्या करते हैं, दो का भाग आठ में देंगे कितना आएगा, दो चौको आठ, ठीक है। तो चार और तो चार का गुणा पंद्रह में करेंगे तो पंद्रह चौक को साठ होगा। और देखिए यहाँ ऋण का चिन्ह है तो यहाँ पे ऋण देंगे, और या इसी तरह लिख लीजिए यक्स पे cube plus one upon x पे क्यू, ठीक। अब एक सौ पच्चीस में से साठ घटाइए तो देखिए ये पाँच होगा घटाएंगे तो, और यहाँ बारह में छः गए छः, यहाँ पटा के आठ होगा, इक्वल टू कितना है यक्स पे cube plus one upon x पे क्यू। यहाँ पे लिख लीजिए कि आपके कितना आ गया यक्स पे cube plus one upon x पे cube equal to sixty five upon eight, ये आपका आंसर। और इसी का मान ज्ञात करना था कि x cube plus one upon x cube का मान कितना होगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरह आपको सॉल्व करके दिखाते हैं और उसको भी सिंपल तरीका से सॉल्व करेंगे।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है x plus one upon x equal to five, x cube plus one upon x cube का मान ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स, अब तो उस तरह सवाल फार्मूले पता है, तो यहाँ पे कैसे क्या करते हैं कि पहले इस क्वेश्चन को लिखिए और यहाँ पे लिखिए सॉल्व। देखिए कैसे करेंगे, अब दूसरे तरीके से इसको सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे क्या है, x plus one upon x equal to five. अब यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, अब इसको हम दूसरे तरीका से लगाते हैं। देखिए यहाँ पे क्या कर दीजिए, या हाँ यहाँ पे कर दीजिए, लिख दीजिए कि दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का घात लेने पर, यानी कि दोनों पक्षों का थ्री घात लीजिए, तो x plus one upon x पे तीन घात ले लीजिए इधर, और पाँच पे इधर तीन घात ले लीजिए। ठीक है, देखिए अब यही फार्मूला है ए प्लस बी को होल क्यूब जो अगले प्रश्न में बताए थे आपको, वही फार्मूला लगाइए। यानी कि ए का क्यूब मतलब एक्स का क्यूब प्लस बी क्यूब मतलब ए वन अपन एक्स का cube plus three A B, यानी थ्री ए का मतलब एक्स हुआ, बी का मतलब वन अपन एक्स हुआ। ठीक, अगले क्वेश्चन में ए प्लस बी यानी कि x plus one upon x equal to, अब यहाँ पे देखिए पाँच पे क्यू है, पाँच पे क्यू का मतलब हुआ कि पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, ये हुआ तीन बार पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच लिखेंगे। देखिए ये है आपका यक्स का cube plus one upon x का क्यूब प्लस, देखिए यक्स से यक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ तीन होगा, गुणे का निशान, x plus one upon x का मान कितना है, x plus one upon x का मान पाँच है, तो यहाँ पे पाँच लिखेंगे। यहाँ पाँच है, पाँच का गुणा तीन पचास पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस हुआ, एक सौ पच्चीस लिखिए। देखिए यक्स का क्यूब प्लस वन अपान, देखिए यहाँ पे देखिए यक्स का cube plus one upon x का क्यूब प्लस पाँच तीन पंद्रह इक्वल टू एक सौ पच्चीस। अब देखिए यहाँ पे लिखिए एक्स का cube plus one upon x का क्यूब, अब एक सौ पच्चीस लिखिए और पंद्रह को पक्षांतर कर दीजिए, पंद्रह को पक्षांतर कर तो माइनस कितना लिखेंगे, पंद्रह लिखेंगे। और यहाँ पे देखिए यक्स का क्यूब लिखिए, वन अपान एक्स का क्यूब इक्वल टू एक सौ पच्चीस में से पंद्रह घटाइए तो आपका आएगा एक सौ दस। ये फ्रेंड्स आपका आंसर हो गया कि x का cube plus one upon x का क्यूब का मान कितना होगा, एक सौ दस होगा। तो फ्रेंड्स आप जिस तरीक़ा से चाहें, दोनों तरीक़ा से आप किसी भी तरीक़ा से आप एग्ज़ाम में क्वेश्चन लगाते हैं तो आपको फुल मार्क मिलेगा, इस पर एक नंबर भी नहीं कटेगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.